क्या 12 अगस्त को रात नहीं होगी? क्या 12 अगस्त की रात में भी दिन की तरह बुजाला होगा? क्या 12 अगस्त से स्रिष्टी का उल्टा चक्र शुड़ू हो रहा है? जी हाँ, फेस्बुक से लेकर वाटसप तक में इस तरह की पोस्ट वाइरल हो रही है सबूत के तौर पर कई जगों पर अख़बारों की कटिंग भी शेयर की जा रही है इन वाइरल पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि 12 अगस्त को रात होगी ही नहीं दावा ये भी है कि 96 साल पहले भी ऐसा हुआ था और अब एक बार फिर से ऐसा होगा 12 अगस्त को रात नव होने का दावा करने वाले मेसेज में नासा का हवाला देकर कहा जा रहा है कि इतिहास में पहली बार ऐसा चमतकार हो रहा है इस दिन से स्रिष्टी का उल्टा चक्र शुरू हो रहा है साथ ही ये दावा भी किया जा रहा है कि जिसने भी रास्त में जिन जैसा ये नजारा देखने की कोशिश की उसे भयंकर नुकसान होगा लेकिन इसका सच क्या है? क्या ये पूरी तरह जूटा मेसेज है या पिर इस मेसेज की कोई सच्चाई है? क्या सच में सुरज 12 अगत की शाम को ढलने से इनकार कर देगा? ध्यान से तुनिए कि आखिब 12 अगत की रात होगा क्या? नासा के मताबिक 12 अगत की रात को मेटे और शावर यानि की उलका बारिश होगी उलका बारिश में आसमान से चमकती उलकाओं के कई पिंड गिरते हैं ये उलका पिंड एक के बाद एक जब आसमान से गिरते हैं तो उजाला चा जाता है इसी वज़ा से रात में थोड़ा उजाला दिखेगा ये सच नहीं है कि 12 अगत को रात होगी ही नहीं लेकिन हाँ उलका पात की वजह से रात में थोड़ा थोड़ा उजाला होगा। साथी हम यहाँ यह भी साफ कर दें कि यह इतिहास का सबसे बड़ा उलका पात नहीं होने वाला है। इससे पहले भी कई बार मेटे और शार की घटनाएं हो चुकी हैं जब रात में अचानक से उजाला चा गया। लिहादा इसमें चमतकार जैसी कोई बात नहीं है इससे किसी को कोई नुकसान नहीं होगा और आप पड़े आराम से निश्चिंत बह सकते हैं। अनलाइन पैसा कमाने की बेस्ट एडवाइस के लिए वीडियो के निची दिये गए लाल बटन को प्रेस कर जैटेक को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए